नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Roshan, one double four one recipes में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चावल का सॉफ्ट मसाला परोठा। ये बहुत ही टेस्टी पराठा है और आसानी से बन जाते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने एक कप चावल को एक घंटे पहले भिगो के रखा था। चावल आप देख सकते हो अच्छे से खिल गए हैं। अब हम पानी निकाल लेंगे। चावल से पानी निकाल लिया है। अब हम चावल को ब्लेंड करेंगे। मिक्सर लेंगे, उसमें सारे चावल ऐड कर लेंगे। इसका हमें अच्छे से ब्लेंड करके बेटर बनाकर रेडी करना है। एक कप जितना पानी ऐड करेंगे, अच्छे से बारीक ब्लेंड कर लेंगे। हमारे चावल अच्छे से ब्लेंड हो गए हैं। अब हम हरी मिर्च ऐड करेंगे, टेस्ट के हिसाब से लेना है। एक छोटा टुकड़ा अदरक लेंगे और थोड़ी बहुत लहसुन की कलियां ऐड करेंगे। यहाँ पर वापस हमें दो से तीन चम्मच जितना पानी ऐड करना है और वापस अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। हमारा बेटर अच्छे से ब्लेंड हो गया है। इसको हमें एक तरफ छोड़ देना है और यहाँ पर हम तीन बॉईल किए हुए आलू लेंगे। आलू के छिलके निकाल लिए हैं। अब हम ग्रेटर से अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो हाथों से भी मैश कर सकते हो, लेकिन ग्रेटर से छीन के करोगे तो गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहेगी। आलू हमने छीन लिया है। अब हम पराठा बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पर पैन लेना है। पैन में दो चम्मच जितना तेल लेना है। तेल को अच्छे से गरम कर लेना है। तेल गरम हो गया है। एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। जीरा चटक गया है। साथ में हम यहाँ पर बारीक चॉप की हुई प्याज ऐड करेंगे। प्याज अच्छे से सौटे कर लेंगे। हल्की सी ट्रांसपेरेंट होने तक पका लेना है। प्याज हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो चुकी है। अब हम इसमें बारीक काटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। साथ में हम बारीक काटी हुई ग्रीन लीव्स ऐड करेंगे। अच्छे से मिला लेंगे और हल्का सा पका लेंगे। कच्चा पक्का रखना है। टमाटर प्याज हल्के से पक गए हैं। अब हम इसमें एक कप जितना पानी ऐड करेंगे। इसको हमें अच्छे से मिलाना है। अब हमें सबसे पहले बनाया हुआ चावल का बैटर ऐड करना है। पूरा ऐड कर लेना है और अच्छे से मिलाते जाएंगे और पकने देंगे अच्छे से।
अच्छे से मिक्स कर लिया है, गाढ़ा होने तक पकाना है। कंटिन्यू चलाते जाएंगे और पकाते जाएंगे। अगर आप बेटर को रेस्ट दोगे तो नीचे की तरफ से गाढ़ा हो जाएगा और सारे वेजिटेबल्स सारे ऊपर के ऐसे के ऐसे ही रहेंगे। चलाते जाएंगे अच्छे से। आप देख सकते हो हमें पकाते हुए पाँच मिनट भी नहीं हुई है और बेटर कितना गाढ़ा हो चुका है। इसको हम अच्छे से मिलाते जाएंगे और अच्छे से पकाना है। आप देख सकते हो पहले से बाइंडिंग अच्छे से आ गया है और पैन की सपाटी भी छोड़ने लगी है, बिल्कुल भी पैन में नहीं लग रहा है। अच्छे से बाइंडिंग आ चुका है। और सेकंड स्टेप में जो आलू को मैश करके रखा था वो सारा आलू यहाँ पर ऐड कर लेंगे और बेटर के साथ अच्छे से मिला लेंगे। आप देख आप देख सकते हो हमारे आलू अच्छे से बेटर में मिक्स हो गए हैं, पैन की सपाटी भी क्लीन हो चुकी है, बाइंडिंग भी आ गया है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा करने के लिए। हमें ध्यान रखना है ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हाथों से टच कर सके उतना ही ठंडा करेंगे। प्लेट में फैला लेंगे ताकि जल से ठंडा हो जाए। यहाँ पर ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो ये नाश्ता नहीं बनेगा, इसलिए यहाँ पर ध्यान देना ज़रूरी है। हाथों से टच कर सके उतना ठंडा हो चुका है। अभी हमें ऊपर से हरा धनिया ऐड करना है। जितनी क्वांटिटी ज़्यादा होगी उतना टेस्ट अच्छा आएगा। अब हम यहाँ पर एक चम्मच जितना तेल ऊपर से ऐड करेंगे ताकि हाथों में चिपके नहीं और इसकी जो शाइनिंग है वो बरकरार रहे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटा मिक्स करके रेडी कर लिया है। अब हम पराठा बनाना शुरू करेंगे। अब हम थोड़ा पोर्शन लेंगे लोइयाँ बनाने के लिए। लोइयाँ को हम गेहूं के आटे में डस्ट कर लेंगे। यहाँ पर गेहूं के आटे की जगह चावल या मैदा का आटा भी ले सकते हो। अब हम लोइयाँ को बेल लेंगे। पराठे को ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर लोइयाँ छोटी ली थी, इसलिए हमारा पराठा ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है। यहाँ पर ये पराठा की बॉर्डर सेम रखने के लिए प्लेट रख के बॉर्डर को कट कर लेंगे। आप देख सकते हो हमारा परोठा परफेक्ट बन चुका है। अब हम तवी पे सेक लेंगे।
तवा हमने गरम कर लिया है। गरम होने के बाद ही परोठे को ऊपर रखना है। परोठा रख देंगे। अभी हमने तेल नहीं लगाया है, उसकी जो सपाटी है वो छूटने तक हमें स्लो फ्लेम पे पकाना है। अब हम चेक कर लेंगे, सपाटी अच्छे से छूट गई है। पलट लेंगे और दूसरी तरफ सुनहरा होने तक पकने देंगे। दूसरी तरफ भी चेक कर लेंगे। दूसरी तरफ भी अच्छे से पक गया है और सुनहरा भी हो गया है। अब हमें उस पर तेल लगाना है। तेल हमें यहाँ पर यही स्टेज पे लगाना है, ना कि पहले ना कि बाद में। तेल इस तरह से लगा लेंगे और पलट लेंगे। दूसरी तरफ भी तेल लगा लेंगे और थोड़ा सा कुक होने देंगे। दोनों साइड से तेल लगाने से पराठे सॉफ्ट रहेंगे। आप देख सकते हो हल्के से प्रेस करके पलट पलट के सेक लिया है और पराठा फूलने भी लगा है। इसमें ज़्यादा तेल भी नहीं जाएगा और पराठा के सारे वेजिटेबल्स भी बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं और दिखने लगे हैं। प्लेट में निकाल लेंगे। हमारे राइस वेजिटेबल पराठा बनकर रेडी हो चुका है। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।